हेलो फ्रेंस वेलकेम बैक टू आवर चैनल दोस्तों आज हम अन्वाक्सिंग करने वाले हैं ट्रोनिका 5.1 होम ठेटर का जो कि दोस्तों काफी ज्यादा इन दिनों चर्चा में है और दोस्तों काफी सस्ता यह मिल जाता है 2000 के अंडर में आपको यह 5.1 होम ठेटर मिल जाएग बरा सा जो कि इसको कंट्रोल करने के लिए है और दोस्तों ट्रोनिका की एक ब्रैंडिंग मिल जाती है और दोस्तों यह फुली रिमोट कंट्रोल है तो आपको रिमोट इस परकार से देखने को मिल जाता है ट्रोनिका की ब्रैंडिंग के साथ और दोस्तों यहां पे इसका डिस्प्ले एक आ जाता है और भी कोई सारे मोड इसमें आ जाते हैं दोस्तों USB और आप SD कार्ड लगा कर भी इसमें चला सकते हैं सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों इस परकार से आपको बॉक्स मिल जाएगा जो कि यहां पर बॉक्स पर डिटेल्स प्रवाइट किया हुआ मिल जाएगा 5.1 मल्टी पावर साउंड सिस्टम तो दोस्तों इस परकार से आपको यहां पर बॉक्स मिल जाएगा तो चलिए इसे अन्बॉक्सिंग करते हैं और आपको इसका अंदर का लुक दिखाते हैं सबस्तों यहां पर देख सकते हैं बॉक्स पर कई सारे डिटेल्स प्रोवाइड किया हुआ है USB, HD कार्ड और भी AUX या TV से कनेक्ट करके आप इसे easily यहां पर कंट्रोल कर सकते हैं सुगाज यहां पर देख सकते हैं कुछ इस परकार सिया पैकिंग रहता है तो काफी दोस्तों सेफटी से इसका पैकिंग किया गया है और इस टाइप से दोस्त देख सकते हैं रिमोट आपको इस परकार से देखने को मिल जाता है और यहां पर साउंड बॉक्स आपको मिल जाता है जो कि दो छोटा सा रहता है दोस्तों और यहां पर देख सकते हैं काफी वरा है और दो और स्पीकर यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इस परकार स और इसे भी दोस्तो पनि में पैक रहता है तो इस सब को हम बाहर निकाल लिए है और यहाँ पे इसका देख सकते हैं दोस्तो यूजर मैनुवल और रिमोट का डिटेल से आपको इसे यूजर मैनुवल में मिल जाएगा और दोस्तो यह वारेंटी कार्ड है तो दोस्तो इसका एक साल का वारेंटी रहता है कोई भी डिकताने पर आपको सिंपली से कस्टमर केर सर्विस को कॉल करना है और दोस्तो होम सर्विस आपको करके देगी तो इसक्या सर्विस दोस्तो बहुत ही फास्ट है अगर आप भी 2000 के अंदर में 5.1 होम ठेटर लेना चाहते हैं तो इसको ल आपको FM connect करने के लिए आपको इस परकार से एक जैक मिल जाता है दोस्तों इसे आप easy लिए यहां पर control कर सकते हैं और दोस्तों पांच बोक्स इस परकार से आपको देखने को इसमें मिल जाते हैं जो कि दोस्तो इसका बर्डी क्वालिटी जो है दोस्तो काफी ज़्यादा है और दोस्तो इसका जो साउंड का क्वालिटी है दोस्तो वह भी काफी ज़्यादा अच्छा है वीडियो में आगे आपको इसका साउंड क्वालिटी भी देखने को मिल जाएगा और दूस्त इसका जो birdie है main home theater का हो दोस्तो wooden birdie से यहां पे less है दोस्तो और इसका front side look आप कुछ इस परकार से देख सकते हैं जो की काफी ज़्यादा slim है और दूस्तो soft काफी ज़्यादा है इसको पकरने में soft लगता है और दोस्तो आगे में आपको एक display मिल जाता है एक mode button मिल जाता है और दोस्तो एक USB jack और दोस्तो volume up-down के लिए button मिल जाता है दो और एक बड़ा size का volume आपको इसमें मिल जाता है जो कि दोस्तो volume control करने के लिए हो जाता है आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगा और एक base control के लिए आपको मिल जाता है और उसके नीचे में दोस्तो base hole आपको एक मिल जाता है इसका back side look आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे on off switch मिल जाता है और आपको एक बड़ा size का power cable यहाँ पे देखने को मिल जाता है जो की काफी ज़्यादा लंबा है और एक room के लिए best home theater है सुगाईज अगर आप भी इसे लेना चाहते हैं तो दोस्तो डिस्क्रिप्शन में आपको buy link मिल जाएगा वहाँ से आप इसे base jack buy कर सकते हैं मेरे हिसाब से तो दोस्तो 2000 के अंडर में यह best home theater आपके लिए है पीछे side में आप देख सकते हैं 8 jack आपको इस type से मिल जाता है जो कि अलग अलग function के हिसाब से आपको connect करना है इसका उपर का look देख सकते हैं दोस्तो काफी ज़्यादा प्यारा लग रहा है और काफी अच्छा है दोस्तो सुगाज बात करें इसे आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो दोस्तो मेरे हिसाब से 5.1 home theater 2000 के अंदर में आपके लिए best choice हो सकता है और आप इसे रूम में लगा कर दोस्तो राम से अपना फिलिम और देख सकते हैं और दोस्तो अनन दूसका ले सकते हैं काफी ज्य